प्रोटीन डायेट बहुत ही इंपोर्टेंट शोता है बहुत लोगों को कुईस्चन एही रहता है मेरा हेर लोज हो रहा है स्कीन में रैसेस आ रहा है मैं बोडी विल्ड करना चाहती हूँ मेरा वेट लोज हो रहा है मैं वेट गेइन करना चाहती हूँ मेरा बच्चे के ये आज इसी वीडियो में मैं अलड़ी स्यार करने वाली हो टोठाल फूल दे हाई प्रोटीन डायेट ये चो हाई प्रोटीन डायेट है 106.41 ग्रोटीन जो कैलोरी है 2200 कैलोरी इसलिए आगे बढ़ने से पहले आप वीडियो को लाज तक देखिए और आप नया है तो चैनल क सबस्क्राइब कर लीजिए उसके साथ सत लाइक कर देजिए चलिए सुरू करते हैं पहला जान लेतीैं है कि आप फूट ग्रूँब है उसके साथ कितना प्रोटीन है पहला है एलमोंड़्स 23 ग्राम वो है वान सार्बिंग्स थोटिन कटेंड़ा है 6 ग्राम बैनाना 100 ग्र प्रोटीन होता है 1.2 ग्राम ओर्ट्स 100 ग्राम 13.1 ग्राम प्रोटीन पीनाट बाटर 10 ग्राम 2.5 ग्राम प्रोटीन बॉल एक 50 ग्राम बॉल एक 50 ग्राम प्रोटीन कंटेन करता है 6.5 ग्राम चिकन सूप 100 ग्राम प्रोटीन कंटेन 2.5 ग्राम wheat flour whole 100g, protein 12.2g, cluster beans 50g, 1.6g protein, double beans 50g, 4.15g protein, potato 100g, 1.6g protein, chicken 100g, 25.9g protein, Carrot 50g, 0.45g protein, Cucumber 50g, 0.2g protein, Lemon 25g, 0.25g protein, Onion 100g, 1.2g protein, Black Chana 50g, 8.55g protein, Soya Bean 30g, 12.96g protein, Thermonic 10g, 0.63g protein, Chili 10g, 1.59g protein, Coriander 10g, 1.41g protein, Cumin seeds 10g, 1.87g protein, अब ही जान लेती है, हाई-प्रोटीन डायेट के सथ किस हिसाफ से मेनु प्लेंट डायेट प्लेंग होना चाहिए, बड़ अल्ली मोर्निंग डायेट शुरू होने से पहले आपको एक काम करना है, आपको वार्म वार्टर लेना है, मतलब गरम पानी 250 ml एक वार्टर आपको लेना है, बोडी मेटाबोलोजम स्ट्रॉंग करने के लिए, उसके साथ साथ आपको एक्ससेज मिनिममम 30 मिनिट अपकोर्स होना चाहिए, आप जब एक्ससेज करने के बाद 50 तु 20 मिनिट बोडी को टोटाल रेश्ट रखना है, टोटल बोडी जब रेश्ट हो जाएगा उसके साथ साथ आपको 1 से 2 ग्लासेस हलका सा कोल्ड पानी लेना है, उसके बाद आपको 1 सार्विंग आल्मोंट लेना है, 1 सार्विंग आल्मोंट मतलब 23 ग्राम, और आल्मोंट बोडी का अंदर बहुत ही इंपोर्टेंश होता है, क्योंकि आल्मोंट का अंदर बिटामिन E and good source of magnesium and potassium, जो help करेगा oxygen and nutrient को flow करने में ब्लाट का अंदर, और आल्मोंट सबसे और एक वहतन काम होता है, लुआर कोलेस्टरोल लेवल, ब्रेकफास्ट होना चाहिए 8-9 a.m. का अंदर, इस ब्रेकफास्ट का अंदर आपको रहेगा, बैनना 100 ग्राम, ओर्स 100 ग्राम एट पीनाट बाटर 100 ग्राम, इसको टोटल इंग्रेडियन को एक मिक्ष्ट करके स्मूती बना लेजे, नहीं तो एक इंग्रेडियन को थोड़ा सा सॉलिड टाइप का ब्रेकफास्ट बना लेजे, उसके साथ साथ आप एक बॉयल रेख लेजे, आप बेजिटरियन है तो रोस्टेट नाट लेजे, इस का अंदर आपको टोटल फूलफिल रखेगा, यह जो इंग्रेडियन है बना ओर्स और पीनाट बटर, बना बहुत ही इंपोर्डेंश होता है बोड़ी के लिए, टोटल लॉट्स अब नीट्रेंट्स और टोटल ही जो डाजिस्टिप सिस्टेम होता है, लोगों को बहुत पावारफुल अंटी ओक्सिडेंट रहता है बनाना का अंदर, और ओर्स जो है ओ भी एक सॉलिवूल फाइबार होता है, जिसका अंदर बिटा ग्लुकागन रहता है, जो बोड़ी के लिए इंपोर्डेंश होता है, और लॉड कोलेस्ट्रोल लेबल से, और ब्लाट बोड़ी को बिल्ड करने में हेल्प करेगा, उसके साथ सथ ब्लाट शुकर लेबल को मैनेज करेगा, और रिडू तर रिक्स ऑब ब्रेस्ट कंसर, और जो बोड़ी एक है, बोड़ी बहुत ही, मौर्निंग टाइम सबसे बहुत ही इंपोर्टेंश होता है, मैं हाट टेम बो उनको स्ट्रेंद रखने में हेल्प करेगा, और नार्भा सिस्टेम को और भी इंप्रूमेंट करने में हेल्प करेगा, मीड बॉर्निंग टाइम स, मीड बॉर्निंग आपका होना चाहिए, 10 से 11 बाजी का अंदर, इस मीड बॉर्निंग में एक 100 ग्रम का चिकेन सूप लांच टाइम लांच टाइम होना चाहिए 12.30 का अंदर इस लांच टाइम का अंदर आपका पसंद राइस है रोटी है नहीं तो दूनों मिक्स करके ले सकती है बट 50 क्रम आपको लेना ही है उसके सथ क्लाश्टर बिन डाबल स्बेंस पोटाटो एक साथे वेजिटाबल्स नह इस स्टेवाब बमम 3 आवर्स के बाद आपका डायेट का अंदर स्नाख होना चाहिए इस स्नाख्स में ब्लाइक चाना क्जक्रोट क्यू कामबाल लेमोन एन ओनुन का एक स्प्राओ्ड होना चाहिए ब्लाइक चाना को आप रोबी ले सकती है मतले पानी में बिगा environKEर ले लिए इनका जो benefit होता है Immunity System को strong रखने में help करेगा digestive System को और भी strong रखने में help करेगा body को build करने में help करेगा उसके संस सब जो लोग चाहती है low cost diet ग्भारा कि ने एक फुल्फिल नीट्रेन रेने के लिए हाई प्रोटीन डायट लेने के लिए एन हेल्दी बैलेंस लाइफस्टाइल जीने के लिए आपका डायट का अंदर सेबेन थर्टि के अंदर लीनार वना होना उपकोर्स चाहिए सेबेन थर्टि के बार अंदर प्रोटी और नीटिटेस्ट होने में हैल्प करेगा जितना body का अंदर digestive system strong राखेगा पाचन किया ज़्यादा होगा benefit होगा अपका अपका sleeping pattern अच्छा राएगा immunity boost अच्छा राएगा जितना में disease का problem होता है धिरे धरे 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 कम हो जाएगा and disease तो totally बांध हो जाएगा disease मतलब cold fever इतना कभी भी नहीं आएगा अपको फॉलो करना है 730 का अंदर डिनार आपको लेना है बस इस डिनार में क्या रहेगा रोटी 50 ग्राम का और श्राविन 30 ग्राम का बड़ी जो स्यावी ने total high protein है good carb है good calorie है बड़ी का अंदर इतना effect नहीं पड़ेगा कि बड़ी के लिए हेल्थफुल होता है यही है full day menu plan and diet plan इजो मेनो प्लेन है क्या कालोरी है जो breakfast का जो कालोरी है 800 कालोरी मिट मोर्निंग 40 कालोरी लांच 550 कालोरी स्नाक्स टाइम कालोरी 180 दिनार में कालोरी होता है 230 और जो अलड़ कालोरी कंदे 96 एंड जो स्पाइसे से 124 कालोरी एंड जो ओयल है 180 कालोरी टोटल प्रोटीन है 106.4 वान गम प्रोटीन एंड जो कालोरी है 2200 कालोरी बाट आप एक चीज़ धियान में रखिए मैंने मेरा जो डायेट प्लेनिंग है आपकी से इसाब से मैंने इसलिए ब्रेकफ़र्स्ट टेम हाट टेम आपको कोशिज करना है वेख फोल्फिल डायेट लेना उसके पाद ध्री ध्री लो लेवेल में आना है देखिए आपका डायेट का अंदर ब्रेकफ़र्स्ट 800 कलोरी च लांच में देखिए 550 550 के बाद स्नेक्स में मैंने छूटा 80 है थोड़ा सा जाधा है कि ब्लैक चाना है हाई कालोरी होता है तो ओहां पे मैंने टिनारबे 230 कर चुकी हो इस हिसाब से अपको इस हिसाब से planning करके डाइट इन्डे करना है यही है एक चकली मेनू प्लैन, एक चकली डायेट प्लैन आपको इस हिसाब से लेना है आपका बीमार है नहीं है वेट गेन हो रहा है लोस हो रहा है कुछ फरक नहीं है बढ़ आपको healthy balance के लिए इस डायेट आपको hard time maintain करना है इस वीडियो का आंदर आपको सबसे पहला अडबंटेज राएगा क्या फोट क्या प्रोटिन कांटेंड करती है पहला होता है ब्रेंड डेबलाम्मेंट और ग्रोध डेबलाम्मेंट सबसे बड़ा इंपोरेंड होता है चाइल्ड इनफ्रेंड टिनेजर मतलब 20S तक क्योंकि इस टाइम में ग्रोध का बहुत ही इंपोर्टन शोथा है इसलिए हाई प्रोटिन डायट होना चाहिए सेकेंड अडवांटेज है प्रेगनेन ओमेंट के लिए प्रेगनेन टाइम में बहुत ही लोगों का अंदर आइरेंड कमियारा जयता है आइरेंड उस टेम बहुत ही इंपोरटन शे पर इस जो प्रोटीन का जो डाइट प्रैन है इस डाइट का अंदर आपको टोटाली फूलफिल रखेगा आईरन एन अधर टोटाल प्रोटीन कांटेन हेल्थ बेनेफिट इम्मिनिटी सिस्टेम को और भी स्ट्रोंग रखेगा थार्ड अडबंटेज है लेक्टेटिंग ओम अविशने इस फुटाली फूलित डाइटिंग में रखेगा कालोरी अभी चालूरी resign kenley तो इसलिए अएठ लौज्ट यैड है छाहत है갈Highач रखेगा सब्सक्ता हूं फूलोँ कर सब्सक्याइट के क्लीन न करूंचे सब्हसे खूंत्य है क्लेचms सम्तुरद सब्सक्राइट को जाणना जोरुलवे होता है उनका डाइट का अंदर हाइ प्रोटिन डाइट होना चाहिए है तो इसी टाइब का डाइट का अंदर आप हाइ प्रोटिन बहुत ही है France लोग कर सकते हैं ऐसके डायट प्लैनिंग हैं बार जो मैंने जो gapping time बोला है lunch के बार snacks में gapping time breakfast के बाद mid morning का gapping ताइए आपको उस हिसाब से आपको लेना है आप आपका हिसाब से लिजिए और कुछ भी problem है तो comment करके बोलिए और आज का वीडियो कैसा रहा आप comment करके बोलिए इसी टाइप को मैंने बहुत सारा content आपके पास देना है आपके पास यार करना है मेरे साथ जूड़े रहिए और मेरा वीडियो देखते रहिए thanks for watching